अगर योगी जी आयुद्या से चुना लड़ते तो विपक्ष कहता है कि गोरकपुर से हार का डर था इसलिए आयुद्या चले तो कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना लेकिन अब ये पक्का हो गया है कि योगी जी गोरकपुर से चुना लड़ने जा रहे है अब एक टेंशन तो दहीं दिया है कि मायवती जी प्रियंका जी अखलेश जी अब आप लोग भी चुना लड़िये खुद भी लड़िये ये एक तरह से संदेश है आस्मा पे ठीकाने किसी के नहीं होते जो जमी पे नहीं होते वो कहीं के नहीं होते अगर योगी जी अउध्या से चुना लड़ते तो विपक्ष कहता कि गोरकपुर से हार का डर था इसलिए अउध्या चलेगे तो कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना लेकिन अब ये पक्का हो गया कि योगी जी गोरकपुर से चुना लड़ने जा रहे अब एक टेंशन तो दरी दिया है कि माय वति जी प्रियंका जी अकलेश जी अब आप लोग भी चुना लड़िये खुद भी लड़िये ये अक तरह से संदेश है आस्मा पे ठिकाने किसी के नहीं होते आस्मा पे ठीकाने किसी के नहीं होते जो जमी पे नहीं होते वो कहीं के नहीं होते